दस गलतियां जो most of the NEET aspirant करते हैं, फिर हमें लगता है कि यार मैंने इतनी पढ़ाई की और मेरा रैंक नहीं आया। अगर आप इन दस गलतियों को अवॉइड करोगे तो डेफिनेटली आपका रैंक बूस्ट होगा। वीडियो अंत तक देखना, चीजों को कोई स्किप मत करना, नोट डाउन कर लेना। नंबर वन गलती, मॉड्यूल्स को पढ़ना। कोचिंग क्लासेस में बड़े बड़े मॉड्यूल्स बच्चों को दिए जाते हैं। ये मॉड्यूल्स बहुत ही वास्ट होते हैं, उनको पढ़ने में टाइम लगता है, उसके बाद उसको रिवाइज करना है और पेपर जो आएगा मॉड्यूल से नहीं आएगा, एनसीईआरटी से आएगा। सो मॉड्यूल से अच्छा ये बेहतर है कि आप एनसीईआरटी के ऊपर फोकस करो। Mistake number two, YouTube trap. एक नया ट्रैप है जो आजकल दिखाई दे रहा है। होता क्या है कि एक मान लो एक पर्टिकुलर टॉपिक है, आपने किसी चैनल पे किसी एक पर्टिकुलर टीचर से पढ़ लिया है, फिर क्या करते हो आप स्क्रॉल डाउन करते हुए किसी और चैनल के ऊपर जाते हो, फिर किसी नए टीचर से सेम टॉपिक को पढ़ लेते हो, फिर थर्ड चैनल पे जाते हो, फिर से उस नए टीचर से उस सेम टॉपिक को पढ़ रहे हो। हो ये रहा है कि आपको वो जो टॉपिक है वो प्रिपेयर हो चुका है, फिर भी अलग अलग टीचर से आप पढ़े जा रहे हो, पढ़े जा रहे हो, क्योंकि आगे वाला पढ़ा रहा है। आपको इस चीज को अवॉइड करना है। अगर आपको डाउट है किसी पर्टिकुलर पॉइंट को लेकर तो उस पर्टिकुलर पॉइंट का डाउट आप क्लियर कर लो, लेकिन अलग अलग चैनल के लेंदी वीडियोस देखना आप अवॉइड करो। याद रखना, एनसीईआरटी is God, NCERT भगवान है neet एस्पिरेंट के लिए। जो neet का पेपर आएगा वो एनसीईआरटी से ही आएगा। सो एनसीईआरटी में हर एक वर्ड, हर एक सेंटेंस कहाँ पे लिखा है आपको पता होना चाहिए। एनसीईआरटी इतनी बार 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 आप पढ़ लो कि आपके टिप ऑफ the tongue होना चाहिए। आगे वाला ए बोले तो आपको ए बी सी डी आगे का सब कुछ पता होना चाहिए। इतना स्ट्रांग होल्ड एनसीईआरटी के ऊपर आप बनाओगे तो आपको neet क्रैक करने से कोई नहीं रोक सकता है। Number four, question practice. NEET एक एमसीक्यू बेस्ड एग्जाम है, इसको क्रैक करने के लिए आपको एमसीक्यू प्रैक्टिस करनी ही करनी पड़ेगी, मस्ट है। एक चैप्टर से 100 टू 150 एमसीक्यू साथ में पीवाईक्यू आप प्रैक्टिस कर लो, बहुत अच्छा स्ट्रॉन्ग होल्ड आपका उस पर्टिकुलर टॉपिक के ऊपर आ जाएगा। जब आप क्वेश्चन प्रैक्टिस करते हो तो आपको पता चल जाता है कि यार जो मैंने थ्योरी पढ़ी थी उस थ्योरी में कौन से पॉइंट मेरे मिस हो गए थे। जब आप क्वेश्चन प्रैक्टिस करते हो तो आपको पता चल जाता है कि जो मैंने थ्योरी पढ़ी है उस थ्योरी में किस टाइप के एमसीक्यू अलग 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 बन सकते हैं। तो क्वेश्चन प्रैक्टिस बहुत ज्यादा जरूरी है। नंबर फाइव, फ्रेंड्स। फ्रेंड्स एक जरूरी रोल प्ले करते हैं आपके प्रिपरेशन में। आपके आजू बाजू में जो फ्रेंड है वो क्या सोचते हैं, वो क्या पाना चाहते हैं, इसका डायरेक्ट इनडायरेक्ट इफेक्ट, इसका इफेक्ट जो है ये आपके प्रिपरेशन पे जरूर होता है। तो आपके फ्रेंड चूज करते वक्त आप बहुत केयरफुल रहना, क्योंकि definitely they are going to affect your preparation. Number six, revision. याद रखना, revision is the key to success. Revision, revision, revision is the most important thing. जब आप फर्स्ट टाइम पढ़ते हो तभी आपने बहुत अच्छे से पढ़ना है, क्योंकि आप उसी पर्टिकुलर चीज को रिवीजन के वक्त रिपीट करने वाले हो। अगर आप शॉर्ट नोट्स बना रहे हो रिवीजन करने के लिए तो बहुत ज्यादा ट्रेमेंडस रिजल्ट आपको मिलेंगे, अच्छे रिजल्ट आपको मिलेंगे। मैंने कई सारी प्री मेडिकल और post graduate medical entrance exams को क्रैक किया था, जिसमें एक बड़ा सा हिस्सा था मेरे शॉर्ट नोट्स। तो शॉर्ट नोट्स बहुत ज्यादा जरूरी होते हैं, अगर आप बनाते हो तो डेफिनेटली आपको हेल्प होगी उससे। हमारे भी शॉर्ट नोट्स है called as NCERT PowerNotes, आप उसको भी चेक कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में दी है। नंबर सेवन, टेस्ट प्रैक्टिस। मैंने कई टॉपर से बात की और सबका एक ही कहना है कि भाई neet एग्जाम के लिए टाइम is management बहुत ज्यादा जरूरी है। टाइम मैनेजमेंट आप तभी कर पाते हो अगर आपने टेस्ट प्रैक्टिस की हो। टेस्ट प्रैक्टिस के वक्त आपने याद रखना है कि कुछ कोचिंग क्लासेस के टेस्ट ऐसे होते हैं जहाँ पे सिर्फ उनके बच्चे टॉप करते हैं, तो ऐसे टेस्ट से हमें दूर रहना। कुछ कोचिंग क्लासेस के टेस्ट ऐसे भी होते हैं जहाँ पे कई सारे आउट ऑफ एनसीईआरटी एमसीक्यू पूछे जाते हैं, तो ऐसे टेस्ट से भी हमें दूर रहना है। Point number eight, don't be shy. अगर आपको कोई चीज समझ नहीं आ रही है तो क्लास में हाथ उठा के आपने आपका डाउट क्लियर कर लेना है। अगर सबके सामने पूछने में आपको दिक्कत जा रही है तो क्लास के बाद टीचर से मिलो और आपका डाउट क्लियर कर लो। अगर टीचर से पूछने में दिक्कत आ रही है तो दोस्त को पूछो, लेकिन आपका डाउट आपने क्लियर करना ही है। क्यों डाउट क्लियर करना है? क्योंकि यही डाउट होते हैं जो आपका रैंक खा जाते हैं। तो कोई डाउट मत रखना, जो भी डाउट है वो टाइम टू टाइम आपने क्लियर करने चाहिए। पॉइंट नंबर टेन, रैंडमली पढ़ना। कभी बायो पढ़ने का मन हुआ तो बायो पढ़ लिया, कभी फिजिक्स पढ़ने का मन हुआ तो फिजिक्स पढ़ लिया। ऐसे रैंडमली प्रिपरेशन आपने नहीं करनी है। आपके पास एक प्रॉपर टाइम टेबल होना चाहिए। टाइम टेबल डिटेल में नहीं हुआ तो भी चलेगा। सुबह उठने के बाद एक पेज ले लो, उसके ऊपर टॉपिक्स लिख लो कि आज दिन भर में मुझे ये टॉपिक पढ़ने हैं और आपकी प्रिपरेशन आप शुरू कर दो। चलो मस्त पढ़ाई करो। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। Take care, bye bye, all the way.